एक धम इनोंने वाक्त बदल दिया जिस बात बदल दिये जिंदकी बदल दोस्तों आप सब का स्वागत है रविस मैक्रोब्यालोजी में जिससे अपने देखी लिया होगा कि जिसका हमें था इंतजार जिसके लिए हमारा दिल बहुर टाइम देखा बेकरार वह घड़ी आ भी जिन लोगोंने पेपर दिया है उनको तो पता है कैसा था कितना इसी था जरू अगैगा जारू करते हैं उनको ने पार्ट पर्ट अ और आप ते पार्ट सी में लगे तो उनको तो लगा होगा यह क्या हो गया है अगर आप क्वेश्चन देखें तो थ्याओ बहुत इजी बहुत ही बेजिक लेवल के क्वेश्चन थे लेकिन यहां पर हम ब्लेम CSR को नहीं कर सकते खुद को कर सकते हैं यहां तो ऐसा हमारे ही न लोगों ने जो ट्रांस्क्रिप्शन के चाज्वोगों का प्यार हो गया है क्या कहे तीन-चार कोष्चन देखें यह थे सेंट्र डोगमा पे ही आप देख लीजी रेपकर एकिश्चन देखकर देखिए क्या किधने क्वेश्चन जो टॉपिक्स हम एतने साल से देखते हैं या कि हम देखते हैं कि हमें पता है कि जून की और डिसेंबर की थोड़ी पैटन लग रहती है, थोड़ी questions चेंज आते हैं, थोड़ी analytical होता है, थोड़ी descriptive होता है, जो ऐसा कुछ इस बार नहीं था, हमें पता ही रहता है कि वो लोग थोड़ा-थोड़ा शौक तो देते हैं, इस बार तो बहुत ही different type का जो है, वो question paper निकाला था, शायद इस बार panel होई वो, change होई होगी question paper निकालने की, अगर आप देखे, part C के बार में चलिए बात करते है, start से, part C में, अगर आप question देखे, तो अगर हम देखे main topic जो मारे apoptosis रहते हैं, cancer रहते हैं, agrobatrium देखे, बह cell cycle में भी एक था, बहुत ही कम question major topic में से पूछे गए थे, और basic level पे, स्यादा question पूछे गए थे, जो लोग 712 में से करके आया थे, यानि कि जो 713 में भी है, या 714 में, उनके लोगों यह पर अच्छा रहा होगा, क्योंकि उन लोगों ने यह पढ़ लिया होगा, लेकिन ज लोगों ने बहुती easy में पूछा था, लेकिन जो options आप देखे, तो आपको ऐसा लागी का कि सब सही है, या सब गलत है, यानि कि जादातर question थे, statement थे, statement में थे, अब question वहाँ पे आता है, statement में basic question है, हमें थोड़ा गोता है, उसके बारे में मालूमी होगा, कि transcription क्या होता है, translation क्या होता है, लेकिन जब उसमें से बहुती ज़्यादा deep गए, तब पता चला कि ये तो सारा मालूमी नहीं है, या फिर मालूमी तो भी बता नहीं चलड़ा कि इसमें क्या आएगा, और option देखे तो हम ज़्यादा confused हो गए, कि अभी होगा क्या, तो बहुती ज़्यादा ज इतने ज़्यादा जो direct questions जाते हो, direct question इस बार नहीं थे, इस बार part B में भी थोड़ा बहुत logic था, थोड़ा बहुत जो में अमारा दिमाग या फिर थोड़ा time देना पड़ता था, क्योंकि part B में normally क्या होता था, अब तक की बात कर रहा हूं, आज के पहले, कि सीधे question जाते यानि कि कोई भी आपको दे दिया question, सीधा answer मिल जाएगा, direct question, no logic, nothing, only informative, लेकिन इस बार में तो आपको थोड़ा बहुत दिमाग भी चलाना पड़ा था, कि अच्छा इसमें ये हो सकता है, बहुत सारे question थे, part A क्याला कि दूसरे comparatively part A बहुत easy था, part A बहुत easy था, जिसमें question cover कर सकते थे, mark cover कर सकते थे, लेकिन आप जैसे ही, part C में तब तो वक्त बदल गया, जिंदगी बदल गी, जज़बात बदल थे, भाई मुझे मारो, आप सबने वीडियो शाहिद देखा होगा, ऐसी feeling मुझे भी आ रही थी, कि ये सब क्या हो रहा है, हमें पता है, याता है एक question था, मैं आपको बता होगा, replication fork का, जो fork आपको और जगा मिल जाएगा, आप कहीं भी search करोगे, कोई भी book देखोगे, वो fork का picture आपको मिलेगा, वहाँ पे क्या हुआ था, कुछ लिखा नहीं था, सिर्फ mark जिदिये किते 1, 2, 3, 4, वहाँ पे आपको fill up करना था, जब fork कि इसने देखाओगा, तो लगाओगा, अरे, कितना इसी question है, जब ए दिखाओगा, तो भी लगाओगा, या, leading stand है, लेकिन जब दूसरे statement, B.O.C. पढ़े होंगे, तब करेशन होंगे, यह क्या है, उसके बाद भी, जब आएंगे MCQ में, तब तो ज़्यादा बढ़ गया हों जिने expect करते हैं, बहुत सारे जैसे ज्यादा expect करते हैं, hormone का तरहाला की question था, sex ratio में इस पर question आये थे, जो हम पेडिग्री के, जो हम normal लोग करके जाते है, rule पता करके क्या अच्छा है से पेडिग्री के बोलते हैं, लेकिन पेडिग्री का इस पर question बहुत ही different था, बहुत ही different type का इस बार paper था, बहुत ही basic level का था, हम इसको hard नहीं किया सकते हैं, लेकिन यह किया सकते हैं, हमारा शायद basic knowledge कम रहा गया होगा, यह शायद, और इस बार जो problem आया था computer में, वो mainly यह था कि question की length थो उतनी थी, जितनी हो normal रखते हैं, लेकिन हमारे screen पे हमें आजा question है statement tap या पिर अलग tap का है, तो फिर से question में जाओ, फिर से mcq में जाओ, question mcq, आदे से ज्यादा minute तो उसमें चले गए, अगर आप भी इस पहरे में relate कर रहे तो आपको comment section में मुझे बता सकते हैं, कि आप थोड़ी थोड़ी दिर में question के तरफ जाओ, थोड़ी दिर में mcq प देना है, competitively लेकि देखे, तो part A बहुत easy था, competitively बहुत easy, यह predictable part था, कि इसमें हम predict कर सकते थे और basic questions, उसमें तो बहुत basic question आए, अगर part B की बात करें, तो थोड़ा हल्चल मचान देने वारा था, part C तो हाला कि बात ही करने की ज़रूत नहीं, transcription के बारे में तो उन्होंने क् पूछा, पूरा transcription Watson में से पूछ दिया है, replication के बारे में भी बहुत पूछा, plant pathogen interaction के बारे में बहुत पूछा, classification के बारे में पूछा, phylogenity tree के बारे में पूछा, जो हम करके जाते हैं, उन्हें से तो कुछ आया ही नहीं था, so very shocking, लेकिन क्या कर सकते हैं भी, best of luck आप सब अगर आपका जो basic clear होगा, तो advance आप कर ही सकेंगे, तो ऐसा ही शायद उन लोगों ने भी आज सोचावगा paper बनाने वालों ने, panel ने, कि अगर basic किसी का clear होगा, तो definitely वो advance तो अच्छा कर ही लेंगे, इसलिए उन्होंने आज basic सब का जो है वो, check किया था, आपको अगर कुछ कुछ ऐसा लगे तो मुझे comment section में comment कर सकते हैं, अब से हम कुछ अलगतर आखे पढ़ने की try करेंगे, आप मेरे लिए कुछ suggestion हो, कि sir ऐसे ऐसे पढ़ाने आप लेंगे, पहले question solve कर रहा हूँ, या फिर theory कर रहा हूँ, या फिर दोने एक साथ कर रहा हूँ, आपको ऐसा ठीक लगे आप comment section में comment कर सकते हैं,